Welcome students, Vistas book के आपके chapter 5 should wizard hit mummy के आज हमने आपके लिए very very most important question और आंसर प्रिपेयर किया है। ये एक क्वेश्चन ही हमने आपके लिए लिया है और एक इसका अथवा में है, यानी आंसर सेम है, लेकिन एग्जाम के हिसाब से वेरी वेरी मोस्ट है। आइए देख लेते हैं, समझ लेते हैं। What is the moral issue that the story raises, यानी कौन सा नैतिक इशू है, मुद्दा है जो कि ये कहानी उठाती है, और what message do you get from the story, उस कहानी से आपको क्या मैसेज मिलता है, क्या शिक्षा मिलती है, इंपॉर्टेंट चीज़ें, पूछने लायक चीज़ें। तो आंसर है the basic moral issue in the story is of racial separation, यानी इसका जो मुख्य moral इशू है वो है जो रेशियल सेपरेशन है, जो जातिगत जो अलगाव है वो है। कैसे? Roger skunk smells very bad, Roger skunk है उसमें बहुत गंदी बदबू आती है। The other animals do not like this bad smell and refuse to play with him. जो दूसरे जानवर होते हैं उस बुरी स्मेल को पसंद नहीं करते और उससे दूर भाग जाते हैं, खेलने के लिए रिफ्यूज मना कर देते हैं। He is deeply pained at the indifference of other animals. ये जो दूसरे जानवर उसके साथ जैसा व्यवहार करते हैं इससे उसे बड़ा दुख होता है। The wizard makes skunk smell roses, जादूगर उसे गुलाब की खुशबू वाला बना देता है। But his mother doesn't like this new smell, लेकिन उसकी माँ को ये नई स्मेल बिल्कुल पसंद नहीं आती। She compels the wizard to give skunk his original smell back, इसलिए वो कॉम्पेल्स करती है, बाध्य करती है जादूगर को कि इसकी असली वाली जो गंध थी पहले वाली उसमें वापस चेंज कर इसको। The story raises the moral issue of understanding between parents and children. ये कहानी ये moral इशू भी देती है। यहाँ पर हम चाहे तो यहाँ पर लिखा तो the story also लगा सकते हैं, ऑल्सो ऑल्सो रेजेज, यानी ये कहानी ये भी moral इशू बताती है कि माता पिता और जो बच्चे होते हैं इनमें भी क्या होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए इनके बीच में। The parents should properly understand the children's feelings, माँ बाप को भी अपने बच्चों की फीलिंग्स को समझना चाहिए, as well as their whims. Whims का मतलब होता है उनकी सनक, जो उनके दिमाग में कोई चीज़ बैठ गई उसको समझना चाहिए। The children should also know their parents are more experience than them. बच्चों को भी समझना चाहिए कि उनके माता पिता उनसे ज़्यादा अनुभवी हैं। And they would do everything only in their interest, और वो जो भी करेंगे वो उनके हित की ही करेंगे, पर्सनल नहीं सोचेंगे, अपने औलाद की, अपने बेटे बेटियों की सोचेंगे। ऐसा बच्चों को सोचना चाहिए।
The parents and the children should understand and respect their view point of each other. माँ बाप को, माता पिता को और बच्चों को एक दूसरे की जो व्यू पॉइंट है, जो उनकी सोच है, उसको समझना चाहिए, उसको सम्मान करना चाहिए। The children should learn to be proud of their natural qualities. और बच्चों के अंदर जो उनकी स्वाभाविक गुण हैं उसके प्रति उन्हें प्राउड करना चाहिए, यानी कि गर्व करना चाहिए। जैसा भी भगवान ने, ईश्वर ने उन्हें बनाया है वो बेस्ट है, अपने आप में कभी हीन भावना नहीं लाना चाहिए। इस तरीके से ये मॉरल इश्यू से संबंधित है। शानदार क्वेश्चन है, प्लीज स्क्रीनशॉट ले लें, इसे ज़रूर याद करें। अगले पार्ट में, अगले वीडियो में फिर आपके लिए ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आएंगे। आप इन्हें ज़रूर से याद करें, अपनी तैयारी में शामिल कीजिए। वीडियो को ज़रूर लाइक शेयर कीजिए और अपने चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। स्टूडेंट्स, थैंक यू.